नमस्कार, मैं हूँ पुण्य प्रसून वाजपेयी। बात आज एक ऐसे मुद्दे को लेकर जिसकी शुरुआत जेएनयू के परिसर से होती है, लेकिन समूचे देश में तमाम शिक्षण संस्थानों के छात्र अगर सड़क पर हैं, अगर इन सब के बीच वकील सड़क पर है और इन सब के बीच और कोई मुद्दा नहीं बल्कि देशभक्ति या देशद्रोह एक सवाल बनकर देश के सामने ही कुछ इस तरीके से आन पड़ा है, लगता है इस दौर में देशभक्ति ही दांव पर है क्या? तिरंगा हर हाथ में है। तो इन सब के बीच चर्चा करने के लिए आज खास तौर से दो मेहमान हमारे साथ हैं। केंद्रीय संसदीय राज्य मंत्री Mukhtar Abbas Naqvi साहब, इनका स्वागत किया जाए। और साथ ही हमारे साथ सीपीएम की पॉलिट ब्यूरो मेंबर और राज्यसभा सदस्य Brinda Karat जी, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। और हमारे साथ छात्र भी हैं जो आने वाले वक्त में जाहिर है देश के कहीं ना कहीं कमान भी थामनी है, कंधों पर भार भी है, वह भी कुछ सवाल करेंगे, कुछ दृष्टि उनकी अपनी भी होगी। लेकिन मुख्तार साहब, हर जहन में एक सवाल है कि जो मुद्दा कानून के दायरे में था उसमें सियासत कैसे कूद गई? ना सिर्फ सियासत बल्कि हर वो इंस्टीट्यूशन कूद गया जिस इंस्टीट्यूशन को उससे कुछ लेना लेना ही था।
हाँ बिल्कुल, मैं आपकी बात से सहमत हूँ कि इसमें किसी तरह की सियासत नहीं होनी चाहिए। जो जेएनयू के कैंपस में जो मीडिया में दिखाया गया, मैंने तो नहीं सुना, लेकिन मीडिया में जो दिखाया गया, नारेबाजी हुई जिस तरह की भारत की बर्बादी और क्या-क्या सारी चीज़ें, वो निश्चित तौर से कभी भी उसको राष्ट्रद्रोह, राष्ट्रवाद की श्रेणी में तो नहीं रख सकते। उसमें कुछ लोगों ने, अगर मुट्ठी भर लोगों ने इस मानसिकता के साथ इस तरह की नारेबाजी और इस तरह का माहौल बनाने की कोशिश की कि इससे देश में टकराव और बिखराव का माहौल पैदा हो और ऐसी जो मानसिकता जो देश में कहीं ना कहीं अलगाववाद की मानसिकता है उसको बढ़ावा मिले, तो वो कभी भी उसको कोई भी जस्टिफाई नहीं कर सकता। सियासत शुरू कैसे होती है, एक चीज़ उससे मैं क्लियर करना चाहता हूँ आपके कार्यक्रम में, जेएनयू हो या और भी जो विश्वविद्यालय हैं या और जो कैंपसेस हैं, उनका, उनके जो बच्चे वहाँ पर हैं, जो छात्र वहाँ पर हैं या जो अध्यापक वहाँ पर हैं, वो सारे के सारे राजद्रोही नहीं हैं। उनके अंदर भी देश के एकता, देश के भक्ति का उतना ही जज्बा है जितना किसी और में है। हाँ, कुछ अगर मुट्ठी भर लोग उस जेएनयू की ज़मीन का इस्तेमाल अपनी राष्ट्र विरोधी हरकतों के लिए कर रहे हैं तो निश्चित तौर से उसकी निंदा होनी चाहिए। अब उसकी राजनीति होती है राहुल गांधी साहब की तरफ से, वहाँ राहुल गांधी जी पहुँचते हैं और कहते हैं जी साहब जो लोग नारे लगा रहे थे देश की बर्बादी से संबंधित, वो उनको रोकना गलत था। ये अभिव्यक्ति
नकवी साहब, हमने हमारा पहला ही सवाल था, ये कानून का मसला था।
सरकार आपकी है, आपके हाथ में दिल्ली पुलिस है, वो दिल्ली पुलिस क्या कर रही थी?
हाँ बिल्कुल।
लगभग 48 घंटे तक उसने कुछ नहीं किया। राजनीति उसके बाद से शुरू होती है। कौन लोग थे जो पीछे से कह रहे थे साध्वी प्राची आप भी चली जाइए, बजरंग दल आप भी चले जाइए, राहुल गांधी चलिए आप भी चले जाइए, वामपंथी के नेता, लेकिन कहाँ है इंस्टीट्यूशन सर इस देश के भीतर? सत्ता आपकी, सरकार आपकी।
नहीं, हम ये मानते, देखिए राहुल गांधी जी जब गए और जाने के बाद वो पूरा हंगामा हुआ, फिर उसके बाद एक लंबा जो है वो JNU का टूरिज्म शुरू हो गया, पॉलिटिकल टूरिज्म जिसे कहते हैं। उससे पहले तो कोई नहीं गया। राहुल गांधी जी ने जाकर के जब वहाँ पर भाषणबाजी की और कहा कि इससे जो है पूरा जो है वो देश के लोगों की स्वतंत्रता, देश के लोगों की आज़ादी, देश के लोगों का संवैधानिक अधिकार पूरी तरह से ध्वस्त किया जा रहा है और उसके लिए मैं खड़ा हुआ हूँ, तो उस वक्त जो है वो लोगों में ये हुआ कि भाई ये क्या हो रहा है, और उससे बात का बतंगड़ बना। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कानून कानून अपना काम कर रहा है।
वृंदा जी, हमें लग रहा है कि एक हिस्सा हम लोग बार बार मिस कर रहे हैं कि कोई कानून व्यवस्था अगर चीज होती है, या आईपीसी की 124 ए है, धारा है एक, उसका उल्लंघन भी अगर हो रहा है तो वो इंस्टीट्यूशन कहाँ है जिसे उस पर तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए थी, और उसके बाद सियासत।
इंस्टीट्यूशन के सवाल आपने बिल्कुल सही किया, क्योंकि हमारे देश में हर यूनिवर्सिटी की और JNU की भी उनके अपने कानून हैं यूनिवर्सिटी एक्ट के मुताबिक, जो हर यूनिवर्सिटी को एक ऑटोनॉमी के आधार पर चलाने की एक मैंडेट होती है। उस दिन जो 9 तारीख को वो मीटिंग हुई थी, 10 तारीख को हमारे देश के गृह मंत्री जी राजनाथ सिंह जी ने एक ट्वीट द्वारा बताया पूरे देश को कि हमने दिल्ली की पुलिस कमिश्नर को ये आदेश दिया है कि एंटी नेशनल एलिमेंट्स को वो तुरंत गिरफ्तार करें। और उसका नतीजा क्या हुआ, आज हमें पता चल रहा है कितने भारी अन्याय हुआ कि एक वीडियो जिसकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं, कौन क्या नारा दिया, क्या वो वीडियो ऑथेंटिक था या दो घटनाओं की और दो भाषणों का एक साथ मिलाकर उसको डॉक्टर करके किया गया। कल आपका ही चैनल ने उसको बहुत स्पष्ट रूप में दिखाया। उस गलत वीडियो के आधार पर या क्या सूचना थी हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन हिंदुस्तान के नागरिक के हिसाब से, और नकवी जी भी ज़रूर ये मानेंगे कि जब हम लोग एक बात उठाते हैं कि जब तक एविडेंस की बगैर आप किसी को नहीं कह सकते, आप और हम यहाँ बहस करके हम कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन निश्चित रूप पर देश की गृह मंत्री नहीं कह सकते हैं। और उसका नतीजा क्या हुआ आप लोग सोच लीजिए कि Kanhaiya Kumar एक इलेक्टेड प्रेसिडेंट, वो कम्युनिस्ट परिवार का है, वो कभी भी किसी भी हालत में जो नारे लगे आइडियोलॉजिकली हमारा अंतर है, वो लगा ही नहीं सकते क्योंकि उनकी आइडियोलॉजी अलग है। तो उस लड़के को आप पकड़ के ड्रैग करके आप जेल के अंदर कौन सी चार्ज पर, sedition की चार्ज, एक देशभक्त संगठन की प्रेसिडेंट sedition की चार्ज पर, मतलब हम लोग कुछ है ही नहीं, हमारा कुछ अधिकार है ही नहीं, बगैर हमारी सुनाई किए हुए, बगैर कोई जांच किए हुए, एक नकली वीडियो के आधार पर, जो अभी पुलिस कमिश्नर और होम मिनिस्ट्री के ऑफिशियल्स आज रिपोर्ट्स आ रही हैं, वो खुद ही बोल रहे हैं कि ये शायद गलत हो गया, लेकिन उस लड़के का, उस पूरे इंस्टीट्यूशन का आपने देश भर में बदनाम कर लिया। तो मैं यही अर्ज करूंगी, मैं, मैं ये अर्ज करूंगी वाजपेयी जी, नहीं वाजपेयी जी, मैं सिर्फ एक सेकंड, मैं ये अर्ज करती हूँ, देखिए institutional autonomy is under attack, आप इस प्रकार नहीं कर सकते।
नहीं, अगर इतना सीरियस नहीं वृंदा जी, ये ये जो मस बिल्कुल जी।
हैदराबाद में आपने किया, उसका क्या नतीजा हुआ? रोहित वेमुला के आत्महत्या, मैं तो उसको कहती हूँ इंस्टीट्यूशनल मर्डर। एक दलित लड़के को आप, क्यों?
नहीं, हम इसीलिए ये एग्जैक्टली नहीं, ये आप सही कह रहे हैं वृंदा जी, इसीलिए नकवी साहब सवाल पहली बार इसलिए ये उठ रहे हैं कि अगर इंस्टीट्यूशन फेल कर जाएंगे तो गवर्नमेंट का मतलब क्या बचेगा।
क्योंकि आपके डायरेक्ट आपने हस्तक्षेप, तो मैं सिर्फ कह रही हूँ
और इंस्टीट्यूशन खुद वीसी ने जिस तरीके से अपनी बातों को रखने की कोशिश की, पता नहीं चला। चलिए एवीपी के दो लड़के जो निकल कर आए, उनका कहना था कि हमें जेएनयू को बचाना है। अब ये सवाल जो उठ रहा है, एक सवाल और था, अगर किसी पार्टी का, किसी ऑर्गेनाइजेशन का प्रेसिडेंट देशद्रोही उसको आप मान रहे हैं, तब तो उसको इस इंस्टीट्यूशन में इलेक्शन भी नहीं लड़ना चाहिए, वो भी ऑर्गेनाइजेशन भी देशद्रोह हो गया।
वृंदा जी, आपने बात बिल्कुल जायज़ कही कि जो वीडियो है उसके बारे में आज या कल में कुछ टेलीविज़न चैनल्स दिखा रहे हैं कि साहब वो गलत है वीडियो, आपने देखा, ठीक है।
नहीं, हमने बाकायदा दिखाया है 9 और 11 तारीख का जो हिस्सा जोड़ा गया है।
उसके बाद इस वीडियो को क्या बीजेपी ऑफिस में दिखाया गया था? बीजेपी ऑफिस ने इसको घुमाया था? इसी मीडिया ने उस वीडियो को भी दिखाया जिसमें कि कहा जा रहा है कि भारत की बर्बादी के लिए नारा लगाया जा रहा है। इसी मीडिया ने उस वीडियो को भी दिखाया जिसमें कि आतंकवादियों को महिमा मंडित करने वाले नारे लगाए जा रहे हैं। तो भैया क्या सरकार करेगी और पुलिस करेगी? अगर उस पर सरकार कोई कार्रवाई नहीं करती तो आप ही सवाल उठाते कि भाई इतनी दिनों से मीडिया दिखा रहा है भारत की बर्बादी के नारे लग रहे हैं, राजद्रोही गतिविधियां हो रही है और ये सरकार जो है वो नाकारा बनी हुई चुप बैठी हुई बैठी हुई है।
मैंने सरकार मीडिया से चल रही है, मीडिया के जरिए सरकार चल रही है मुख्तार साहब।
उसके बाद अब सुनिए, अब जब हमने कार्रवाई कर दी, हमने एक मिनट में उसने जब हमने कार्रवाई कर दी उसके बाद क्या होता है, फिर उसके बाद एक वीडियो आता है कि साहब ये जो है असली है, ये जो है नकली है, ये जो है वो करेक्ट है, ये जो है वो रॉन्ग है, ये आती है। ये सारी चीज़ें अब कोर्ट में चली गई हैं।
ये मैटर जो है वो कोर्ट के अंदर है। पुलिस ने गड़बड़ किया है तो उसके खिलाफ भी पुलिस कोर्ट की तरफ से कार्रवाई होगी। अगर जो है वो किसी ने राजद्रोही मानसिकता के साथ, किसी साजिश के तहत ये सारी चीज़ें की हैं तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। लेकिन ये पहला मौका है ये किसी भी देश में कि साहब हम इस पे बहस कर रहे हैं कि साहब वो आतंकवाद की मानसिकता उसकी है कि नहीं है, उसने जो नारे लगाए हैं वो जायज़ है कि नहीं जायज़ है। और राहुल गांधी जी की बात जो मैं कह रहा हूँ, राहुल गांधी जी जो है वो खड़े होकर कहते हैं कि साहब जो लड़कों ने वहां पे नारे लगाए उनको जो है वो रोकना नहीं चाहिए था। उसके बाद कल खड़े होकर कहते हैं कि जी हमारे खून में जो है राष्ट्रभक्ति है। अरे भैया, आपसे किसने डीएनए सर्टिफिकेट मांगा है आपसे? हम जानते हैं कि आपकी राष्ट्रभक्ति होगी, लेकिन आपको डीएनए सर्टिफिकेट अपना दिखाने की जरूरत नहीं है।
बीजेपी अध्यक्ष ने मांगा था सर।
नहीं, हम कह रहे हैं जिसने उन्हें डीएनए सर्टिफिकेट दिखाने की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि उन्होंने कहीं पर जो किया है, जो बोला है, जो जो हरकतें की हैं, उससे देश में उनके, उनके ऊपर सवालिया निशान खड़े हुए हैं।
मैं
आप उस पर आ नहीं रहे हैं। देखिए, हम बार बार इंस्टीट्यूशन पे इसलिए आ रहे हैं। वृंदा जी, हमको लगता है चूंकि आप संसद भी अब शुरू हो जाएगी तीन दिन के बाद, वहां पर भी ये सवाल उठेंगे। सुप्रीम कोर्ट को कहना पड़ रहा है पुलिस कमिश्नर को, अगर आपसे नहीं संभलता है तो हम संभालेंगे। वो डायरेक्टिव्स देता है पटियाला कोर्ट में, उसकी धज्जियां एक घंटे के भीतर उड़ जाती हैं। सरकार कहां है और इंस्टीट्यूशन कहां है इस प्रोसेस में? हम तो कह रहे हैं फेलियर ऑफ सिस्टम नहीं है क्या ये?
वाजपेयी जी, पहले मैं यही कहना चाहूँगी, नकवी जी मैं हाथ जोड़ के कहती हूँ, राहुल गांधी के बारे में जो कुछ आपको करना है, कहना है, आपकी राय है, आप निश्चित कीजिए, लेकिन जेएनयू को शिकार मत बनाइए। Kanhaiya Kumar जैसे स्टूडेंट को आप मत बनाइए। आपका अगर कोई विवाद है राहुल गांधी के साथ, Kanhaiya Kumar को बीच में मत लाइए। मैं ये कहना चाहती हूँ, ये जेएनयू का जो, जो ऊपर जो हमला हुआ है, जो नकवी साहब कह रहे हैं, वो एक बहुत पार्शल, एक छोटी सी उसकी वो एक छवि दिखा रहे हैं। हकीकत क्या है? आज जेएनयू एक पुलिस कैंप बन चुका है। जेएनयू आज जेएनयू की students के खिलाफ, जेएनयू के टीचर्स के खिलाफ, देश भर में जिस प्रकार का राष्ट्र विरोधी अभियान के रूप में चलाया जा रहा है, बीजेपी, आरएसएस, आप देखिए उनके पर्चे,
कौन चला रहा है? क्यों चला रही है? अगर ये चला रहे हैं तो क्यों चला रही है?
आप ये जाने क्योंकि उनकी पॉलिटिक्स है, वो नहीं चाहते हैं कि कोई एक, मैं आपको जवाब दे रही हूं, क्योंकि जेएनयू और देश की यूनिवर्सिटी कैंपसेस, माफ कीजिए, आरएसएस की शाखा नहीं है।
नहीं, अगर जी जी अगर इनकी
वहां हमारे लड़कियां, let me finish, नहीं, हमारी लड़कियां वहां इंडिप
नहीं, कोई नहीं चाहता, कोई नहीं चाहता ना वो आरएसएस की शाखा बनना चाहिए, ना वो कम्युनिस्टों का गढ़ बनना चाहिए।
वो वो लड़कियां जो है वो इंडिपेंडेंट माइंडेड है, वो अपने विवेक से काम करते हैं और उसके आधार पर सुनिए, उसके उसके आधार पर हरियाणा की मुख्यमंत्री की ओएसडी इतने गंदे गालियां दी हैं उन लड़कियों को।
आप कह रहे हैं इंडिपेंडेंस की इजाजत नहीं है, इंडिपेंडेंट माइंड की इजाजत नहीं है।
नकवी साहब उसका प्रोटेस्ट किए, उसका खंडन किया। वो जवाहर के खिलाफ विमेंस डिग्निटी पर जो उन्होंने असोल्ट किया उसके खिलाफ कोई केस दर्ज हुआ? दूसरी बात, सब कुछ जो हुआ कोर्ट्स में है, बता रहे हैं, कोर्ट में एक्सेस टू जस्टिस रोका गया। बीजेपी के लॉयर्स जो आ, उनकी मैं नेताओं के नाम भी सब जानते हैं, उनके साथ छवि छपी है। मैं कह रही हूं कोर्ट की प्रेमिसेस के अंदर जो अटैक हुआ, जो हमला हुआ, सुप्रीम कोर्ट की धज्जियां उड़ाई गई वहां, और पुलिस कमिश्नर की तमाम 200 पुलिस जो वहां मौजूद थे वो कुछ नहीं किया। और पुलिस कमिश्नर कहते हैं कि हमारे पास जगह नहीं थी कि हम उसको रोके। ये अगर पार्टीजनशिप और पक्षपात नहीं है, मैं कहती हूँ एज अ सिटीजन आप छोड़ दीजिए मेरी पार्टी, मेरे क्या वो है, सब छोड़ दीजिए। एक नागरिक के हिसाब से मैं कहती हूँ ऐसे पुलिस कमिश्नर अगर राजधानी में रहे, कोई राजधानी का नागरिक सेफ नहीं है। मैं बहुत साफ कहती हूँ, मैं, मैं बसी साहब को बहुत दिनों से जानती हूँ, कभी भी आप नहीं सुनेंगे कि मैं, मेरे ऐसे शब्द हैं, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ जो उनका एटीट्यूड था कभी हमने नहीं देखा।
आपको लगता है वो उनका निजी एटीट्यूड है, वो खुद ब खुद उन्होंने तय किया?
देखिए, मैं सिर्फ एक, मैंने आपको कहा राजनाथ सिंह जी ने ट्वीट किया, उसकी क्या मजबूरी, अ, उनका है, मैंने किया, but for us he is the police commissioner. हम नहीं जानते हैं, हम पुलिस कमिश्नर के रूप में, और मैं कुछ नहीं कहती हूँ।
नकवी साहब, दो तीन मैसेज बहुत क्लियर निकल रहे हैं। राष्ट्रवाद के नारे लगते हैं इस देश में, संघ परिवार खुश हो जाता है। वो नारे किसी भी रूप में लगे, चाहे वो हिंसक हो, चाहे सड़क पे मार्च करते हुए लोग, राष्ट्रवाद के नारे आरएसएस को बहुत खुशी देते हैं। सरकार उस दायरे में आकर फंस गई जहां पर वो आरएसएस के साथ है, उसकी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, या वो वाकई सरकार के तौर पर उसको सारे इंस्टीट्यूशंस को जागृत करना है,
देखिए, पहली बात, राष्ट्रवाद के जज्बे, राष्ट्रवाद का जुनून और राष्ट्रवाद का नारा, उस पर अगर कोई खुश होता है तो हमें लगता है कि उस पर किसी को आपत्ति क्या हो सकती है।
खौफ पैदा कर गई।
कोई नहीं, नहीं, राष्ट्रद्रोह के नारे पे कोई खुश हो तो, तो सवाल उठता है, राष्ट्रवाद के नारे पे तो खुश होने की ज़रूरत है। एक चीज़ हमारा, दूसरी चीज़ देखिए, मैं, हम इस बात से पूरी तरह सहमत है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी के नाम पर उद्दंडता की आज़ादी नहीं हो सकती, चाहे कहीं पर भी हो रही हो, किसी भी जगह पर हो।
सर, इसका पैमाना कुछ होगा ना, कौन तय कर रहा है?
मैंने इसलिए नहीं, मैं इसको किस, मैं कोई किसी एक पर्टिकुलर घटना की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं तो कह रहा हूँ अभिव्यक्ति की आज़ादी के नाम पर उद्दंडता की आज़ादी नहीं हो सकती, एक चीज़। दूसरी चीज़, मैं वृंदा जी की बात से सहमत हूँ, बिल्कुल JNU का कैंपस राष्ट्रद्रोहियों का गढ़ नहीं, अड्डा नहीं, मैं मानता हूँ इस बात को।
उसकी ज़मीन का कुछ लोग, उस जेएनयू की के कैंपस की ज़मीन का कुछ लोग अगर अपनी राष्ट्र विरोधी हरकतों के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो हम पूरे के पूरे जेएनयू को उसके लिए जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते। एक चीज़। दूसरी चीज़, अगर आप देखें, कोई ये ऐसा नया घटना नहीं हुई है कि एक घटना हुई, एक घटना यहाँ होती है। आपने कहा हैदराबाद की जो घटना हुई उसका भी राजनीतिकरण हुआ, स्वाभाविक है, राजनीतिक पार्टियां हैं तो राजनीतिकरण करेंगी। लेकिन अभी तीन महीने पहले, तीन चार महीने पहले की बात है, चौवन देशों के राष्ट्राध्यक्ष भारत में आए हुए थे, अफ्रीकन कंट्रीज के, और वहाँ यहाँ पर जो है वो इंडो अफ्रीकन समिट चल रहा था। उस वक्त जो है वो हमारे इस जेएनयू के कैंपस से आवाज़ें क्या उठ रही थी, हमारे कम्युनिस्ट पार्टी के साथियों से, कांग्रेस पार्टी के साथियों से आवाज़ें क्या उठ रही थी कि देश में बहुत असहिष्णुता है। मोहनजोदड़ो हड़प्पा की खुदाई से निकाल निकाल के अवार्ड दिखाए जा रहे थे कि सन 1920 में मुझको अवार्ड मिला था, वापस ले लो मेरा। ये जो पूरा के पूरा एक घटनाक्रम है, अब क्या हो रहा है, मेक इन इंडिया मुंबई में हो रहा था, मेक इन इंडिया मुंबई में हो रहा था, अब तमाम विदेशी जो है वो उद्योगपति, विदेशी कंपनियां, विदेशी सरकारों के प्रतिनिधि आए हुए थे और देश में नौजवानों को रोजगार कैसे मिले इसके लिए मेक इंडिया का कार्यक्रम हो रहा था।
हम आपको नकवी साहब दो घटना बताना चाहते हैं।
अब इसमें पूरा इस कार्यक्रम में जो है ये पूरा नाटकीय घटनाक्रम जो हुआ वो केवल देश को बदनाम करने की साजिश है, इसके अलावा कुछ नहीं।
हमको लगता है आप चूंकि आप ना तो अभी के पॉलिटिशियंस हैं ना इसी बार मंत्री बने। हम आपको दो घटना बताना चाहते हैं और तीसरी घटना अभी हुई है। जिस वक्त अटल बिहारी वाजपेयी इस देश के प्रधानमंत्री थे उस वक्त अहमद फराज कविता पाठ कर रहे थे जेएनयू के भीतर। दो सैनिकों ने आपत्ति जताई, जेएनयू के छात्रों ने उनकी पिटाई कर दी, बड़ा हंगामा मचा, लेकिन वो शांत हो गया, कुछ नहीं, जेएनयू अपनी राह चल पड़ा। दंतेवाड़ा में 75 सीआरपीएफ के जवान मारे गए। यहाँ पे जेएनयू में जश्न मनाया जा रहा था। पी चिदम्बरम गृह मंत्री, वो जेएनयू गए और छात्रों के बीच जाके बताया उन्होंने कि ग्रीन हंट क्यों जरूरी है, एक संवाद बनाया गया। वो दोनों घटनाएं आप कह सकते हैं मौजूदा वक्त के लिहाज से देशद्रोह के दायरे में आती है। सैनिक को मारा गया, ग्रीन हंट में सीआरपीएफ मारा गया और जश्न मनाया जा रहा है। और तीसरी घटना ये, वो दौर गलत था या ये दौर सही है, या उस दौर में भूल हुई या भूल नहीं होगी?
नहीं, हम देखिए दौर की बात नहीं कर रहे, इस तरह की घटनाओं का हम फिर कह रहे हैं मुट्ठी भर लोग हैं, हिस्ट्री शीटर जगह है वो।
देखिए आप,
मतलब इस मामले में आपने कहा कि अगर कहीं पर जो है वो हमारे फौजी मारे जा रहे हों उसका जश्न मनाया जाए, कहीं पर जो है वो राजद्रोही भावनाओं से भरपूर जो है वो कुछ एक समूह, मैं पूरा नहीं कर रहा हूं, समूह
किस मायने में सर? वो डायलॉग हुआ था, हम खाली ये बताना चाह रहे हैं पी चिदम्बरम का डायलॉग हुआ।
नहीं, मैं, मैं एक, एक, एक चीज, एक चीज मैं ये कह रहा हूं, दौर की बात नहीं है। सवाल जहां पर भी राष्ट्रद्रोही मानसिकता के साथ या राष्ट्र के खिलाफ नारेबाजी के साथ, राष्ट्र के खिलाफ युद्ध की सोच के साथ कहीं कुछ होगा तो कम से कम मोदी की सरकार तो ऐसी है कि ऐसे लोगों को माफ तो नहीं करेगी।
इसका हाँ नहीं एक मिनट, नहीं नहीं वृंदा जी एक चीज, आपने ओपन माइंड का जिक्र किया था, यहां पर है वो ओपन माइंड भी शायद बर्दाश्त नहीं है।
मैं मैं ये कहना चाहती हूँ, ये नहीं नहीं नहीं, यहाँ यहाँ मुझे कौन?
वो ओपन माइंड नहीं, जेएनयू में अगर छात्र अभिव्यक्ति कर रहे हैं और वो लगता है गवर्नमेंट को बहुत
नहीं, क्या अभिव्यक्ति, क्या अभिव्यक्ति भारत की बर्बादी के नारे, क्या अभिव्यक्ति Afzal Guru का महिमा मंडित करना,
नहीं नहीं, आप आप बात हमें तो बोलने तो दीजिए, आपने इतने आरोप लगा लिए,
नहीं नहीं कहां नारे
क्या
मेरी बात
सर,
यह अभिव्यक्ति है?
सुनिए,
कन्हैया का तो वही तो हम लोग बात कर रहे हैं।
अगर यह अभिव्यक्ति है तो यह राजद्रोह है,
एक ये
डॉक जिसके
अभिव्यक्ति हम इसे नहीं मानते।
एक मिनट, मैं आपको बता रही हूँ, आज भारतीय जनता पार्टी के जनरल सेक्रेटरी जो आरएसएस के लीडर थे माधव जी, वो कश्मीर में गए हैं और पीडीपी के साथ उनका पूरा गठबंधन है।
खिलाफ जी जी बिल्कुल।
आप उनसे पूछें कि Afzal Guru पर जब फांसी की सजा दी गई थी तो पीडीपी की क्या समझ थी और पीडीपी के क्या नारे थे। बहुत लोग हैं इस देश में जो समझते हैं और सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको स्वीकार किया कि जुडिशियल प्रोसेस पूरा नहीं हुआ और उस समय यूपीए की सरकार थी और उस समय उनको फांसी पर जो है वो सजा अमल में ले आए। उस समय पीडीपी के जो स्लोगन्स थे, आज उस पीडीपी के साथ गठबंधन करके कश्मीर में वही भारतीय जनता पार्टी सरकार बना सकती है और वही स्लोगन अगर कोई students जेएनयू में आकर लगाते कश्मीर से तो वो देशद्रोही हो जाते हैं। दूसरी बात, ये दोहरी नीति नहीं चलेगी, दोहरी नीति नहीं चल सकती है, ये पॉलिटिक्स, हिपोक्रिटिकल पॉलिटिक्स नहीं चल सकती। दूसरी बात, जहां तक राइट टू स्पीच है, ये नकवी जी और मेरे परिभाषा या इंटरप्रिटेशन के आधार पर नहीं होगा। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन है आर्टिकल 19 का, उसमें कुछ धाराएं हैं कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन खुला नहीं है, उसके चार या पांच क्लॉजेस है, सीमाएं हैं कि इसके अंदर रहकर आप फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का अधिकार आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसलिए एक टेलीविजन स्टूडियो में डिस्कस करके आप एक पूरे ग्रुप को, ये जो आप घटनाएं बता रहे हैं, क्या प्रूफ है? कौन सी प्रूफ के आधार पर आप ये कह रहे हैं? आप एविडेंस दीजिए, जुडिशियल इंक्वायरी चल रही है, वो तमाम जो आपकी टेप्स है, किसने वो नारे लगाए हैं? एक टेप ऐसे दिखाई दे रहा है कि जहां पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लग रहा है तो जिंदाबाद जिंदाबाद और एबीवीपी का लड़का बोल रहा है, तो क्या ये सही है? क्या हम इसको सही माने? मैं कह रही हूं, अगर आप कहते हैं अदालत के अंदर ये है, तो मैं ये कहती हूं कौन वो राष्ट्र विरोधी स्लोगन्स थे या नहीं थे, आपकी मॉफ्ट वीडियो से कतई नहीं साबित हो सकता है। और दूसरी बात यह है, मैं फिर ये कहती हूँ कि जिस प्रकार एक पूरे इंस्टीट्यूशन को और उनकी students और टीचर्स को बदनाम किया जा रहा है, ये घोर आपत्तिजनक है। अगर कोई इस देश को बदनाम कर रहा है वो है नकवी जी की सरकार, जो बार-बार इस ऑटोनॉमी को हस्तक्षेप कर रहे हैं और निर्दोष करने, और आप कह रहे हैं अफ्रीकन समर, नहीं नहीं, आप बताइए, एक निर्दोष
नकवी जी हम एक मिनट इस पे जवाब, ये ये बड़ा सीरियस चूंकि आपने आरोप लगाया है,
हाँ।
लड़का, सुनिए, ठीक है, बहुत कुछ उन्होंने कहा, मुझे कहने दीजिए।
हम इस पे हम इस पे जवाब ले लें। एक मिनट, एक मिनट वृंदा जी जी
एक निर्दोष इलेक्टेड स्टूडेंट प्रेसिडेंट को आप गिरफ्तार करोगे sedition charges बगैर, पूरे देश बदनाम हो चुका है। हम शर्मिंदा है कि हमारे ये देश जहां कानून और जहां प्लूरलिज्म और जहां अंबेडकर जी की संविधान का पूरा आधार है, आज उसकी ये हालत हो रही है कि बदनाम करने में सत्ता की बल को इस्तेमाल करके वो कर रहे हैं।
वृंदा जी, हमको लगता है फैक्ट पे जवाब ले लें। एक हमको लगता है एक फैक्ट और जानकारी हम दे दें आपको।
बिल्कुल सही, वो फैक्ट्स है।
26 फरवरी 2013 मुफ्ती मोहम्मद साहिब ने देश के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को लेटर लिखा। Afzal Guru की फांसी के संदर्भ में उन्होंने लिखा, लगता है कि फांसी का फंदा जो बनाया गया उसका नाप Afzal Guru के गर्दन के हिसाब से था, इसीलिए आप दे रहे हैं, जबकि उससे पहले इतने नंबर थे। मुफ्ती साहब के साथ प्रधानमंत्री मोदी की लंबी बातचीत हुई सरकार, और जिसका जिक्र उन्होंने किया कि आप लोग कश्मीर में उन्हीं लोगों के साथ सरकार बनाने जा रहे हैं जिसका हर जुमे के दिन पीडीपी के कार्यकर्ता आपको डाउनटाउन में कश्मीर घाटी में नारे लगाते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई। अभी तो वहां पर राज्यपाल शासन है, वहां तो आप कार्रवाई चाहे तो कर भी सकते हैं, फिर कार्रवाई नहीं हुई, नारे फिर आज लगे हैं।
देखिए, पहली बात ये कि आतंकवादी Afzal Guru ये देश का दुश्मन है, दुश्मन था, देश के बेगुनाहों के, सैकड़ों बेगुनाहों के कत्लेआम का गुनाहगार है और देश के बेगुनाहों की लाशों पे खड़े होकर के और अपनी आतंकवादी बंदूकें चलाता था। एक चीज नहीं, नहीं, मैं एक चीज मैं मैं बताता हूं,
सर, फांसी किस सरकार ने दी? मनमोहन सिंह सरकार ने, बीजेपी
और क्या
इसलिए Afzal Guru इनके लिए महापुरुष हो सकता है,
सरकार ने नहीं दी।
नहीं, ये मत
मेरे लिए
किसी के लिए
बोलिए,
आतंकवादी था,
महापुरुष का जिक्र नहीं है,
गलत मत बोलो।
आतंकवादी है और
नहीं नहीं,
आतंकवादी है,
आतंकवादी रहेगा।
क्या ये ये क्या है?
एक चीज। दूसरी चीज मैं बताता हूं आपको, दूसरी बात मैं बताता हूं आपको, उसके अलावा मैं बताता हूं कि पीडीपी ने, आपने कहा पीडीपी ने उसकी मर्सी पिटीशन और उसके जो है आ, फांसी को ले,
सुनिए, एक बात सुन लीजिए, ये गलत बात है।
नारे आज भी लग रहे हैं।
हाँ मैं बता रहा हूँ, फांसी को लेकर के हम पीडीपी के साथ इस मुद्दे पर बिल्कुल नहीं है, हम उसके विरोधी हैं। अगर वो आतंकवादियों के साथ खड़ी होके और आतंकवादियों के पक्ष में बोलेगी तो हम उसको चिमटे से भी छूना पसंद नहीं करेंगे। हम आपके कार्यक्रम में कह रहे हैं, आज भी स्पष्ट है हमारा ये, हम आतंकवाद के खिलाफ थे, आतंकवाद के खिलाफ हैं और ऐसी आतंकवादी मानसिकता देश में कहीं भी पनपेगी तो हमारा उससे विरोध है।
क्या आप मेरी बात सुनिए। देख वाजपेयी।
अच्छा, ये बात जो आप कह गए, एक मिनट, हमको लगता है कुछ फैक्ट्स पे बात करनी चाहिए।
भाई जी। हाँ।
जो बात आप कह गए, चलिए, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आपके और उनके बीच जो बना, पीडीपी ने उसके बीच में जुड़ाया, हुर्रियत की प्रेजेंस बातचीत में होनी चाहिए।
हाँ है, इसीलिए मैंने कहा।
आप लोग हुर्रियत के खिलाफ, वो हुर्रियत के पक्ष में।
क्या हमने कॉमन मिनिमम प्रोग्राम में Afzal Guru की फांसी के बाद लिखा है क्या?
Afzal Guru फिर भी हम बता रहे हैं, सिलसिलेवार तरीके से बता रहे हैं आपको।
नहीं लिखा है ना। तो इसीलिए हमने कहा कि इसीलिए हमने कहा कि हम इस आतंकवादियों के प्रति नरमी लिखी है क्या?
हुर्रियत की एंट्री वो चाहते हैं, आप नहीं चाहते हैं, लेकिन कॉमन मिनिमम प्रोग्राम में है। सर, Afzal Guru के Afzal Guru की फांसी मोदी गवर्नमेंट के दौर में नहीं हुई है, मनमोहन सिंह के गवर्नमेंट में हुई है।
हमने आतंकवादियों के प्रति नरमी नहीं लिखी, तो इसीलिए मैंने कहा ना, इसीलिए कहा कि आतंकवादियों पर नरमी लिखी क्या?
हमारा मुद्दा है कि उस नाम को लेके राष्ट्रवाद का खौफ पैदा करके कहीं सियासत इस देश के भीतर तो नहीं हो रही है।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए
वाजपेयी जी,
जी ज, हाँ।
प्रसून जी, मैं एक बात बताना चाहता हूँ, जो अभी वृंदा जी ने भी कहा, मैं उनको सम्मान के साथ कहना चाहता हूँ कि आप जो है वो किसी एक कैंपस में दो चार दस ऐसे चेहरे आ गए, ऐसे ऐसे लोग आ गए जिन्होंने आतंकवादी या राष्ट्रद्रोही नारे लगाए या हरकतें की, तो उससे पूरे कैंपस को मत जोड़िए आप। हमने कभी नहीं जोड़ा कि जेएनयू का कैंपस राष्ट्र विरोधियों का अड्डा है, नहीं जोड़ा, हम नहीं जोड़ा।
अरे तो उन चेहरों को पकड़ा क्यों नहीं गया है नकवी साहब? गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया उन चेहरों को?
जो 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 भी अब, अब सवाल ये पैदा होता है जिन्हें गिरफ्तार किया वो कहते हो आप बेगुनाह है, अब हम जिनको पकड़ेंगे फिर आप लाओ कहोगे ये भी बेगुनाह है।
नहीं नहीं, आपके पुलिस कमिश्नर कह रहे हैं, दिल्ली के पुलिस कमिश्नर ने यह बात कही है।
तो सवाल ये है कि कानून की प्रक्रिया होने दीजिए, कानूनी प्रक्रिया होने दीजिए। जो जो तत्काल दिखाई पड़े, जो कानून के तहत जो इसके लिए गुनाहगार थे वो गिरफ्तार हुए हैं, और भी होंगे अगर ज़रूरत होगी।
मैं ये कहती हूँ,
इसका मतलब है एक स्पेस चाहिए लंबा जिसके बीच में
नहीं, लंबा स्पेस नहीं चाहिए, जो कानूनी
वाजपेयी जी,
जी।
प्रक्रिया है वो चल रही है।
दो बातों का उन्होंने जवाब नहीं दिया। मैं फिर ये कहती हूँ, जो जेएनयू की अंदर आके, शायद कश्मीर के थे या कहाँ के थे हमें नहीं मालूम, क्योंकि अभी वो कोई एविडेंस नहीं है, लेकिन जो भी कश्मीर के बारे में जो स्लोगन्स लगाए गए वो ही स्लोगन्स पीडीपी के स्लोगन्स हैं। और उस पीडीपी की सरकार में छः महीने बीजेपी और पीडीपी की सरकार बनी रही। तो ये दोहरी नीति और हिपोक्रेसी नहीं है तो क्या है? दूसरी बात मैं ये कहना चाहती हूँ, जो भी नकवी जी बोल रहे हैं, जहाँ तक लेफ्ट का सवाल है, हमने बिल्कुल स्पष्ट कहा कि जो जुडिशल प्रोसेस है उस जुडिशल प्रोसेस को समाप्त करके आप टारगेट करेंगे, ये हमारी जुडिशरी और हमारी अदालतों के लिए वो सही नहीं है। हम संविधान और कानून के अंतर्गत कोई भी हो, हम चाहते हैं, हम लिंच मॉब नहीं चाहते हैं। इससे संविधान हीरो बनता है, इससे Afzal Guru हीरो नहीं बनता है, इससे संविधान हीरो बनता है, इससे कानून हीरो बनता है, इससे सुप्रीम, सुनिए ना,
लेकिन Brinda Karat जी, जो नारे लगे आप लोग उसके पक्ष में हैं या नहीं है?
हम बिल्कुल विपक्ष में हैं।
विपक्ष में हैं, आप चाहते हैं उनको सजा होनी चाहिए?
सुनिए, मेरी बात सुनिए, आप देखिए, इस तरह मत हमसे बहस कीजिए।
आप जानते हैं आप कहाँ और कि, किस संगठन और किस आंदोलन के सवाल आप पूछ रहे हैं? ये लेफ्ट है इस देश में, कश्मीर में उन उन आतंकवाद, राइट तो आप खड़े हैं, उस आतंकवाद के खिलाफ आज भी हमारी वैली में रहकर हमारे कॉमरेड्स लड़ रहे हैं।
ये राइट है।
हमारे एमएलए को रोज थ्रेट दिया जा रहा है। जब खालिस्तान का नारा पंजाब में था, हमारे 200 कम्युनिस्ट शहीद हुए। जब असम में विघटनकारी नारे लगे, हमारे कम्युनिस्ट शहीद हुए। और ये लोग जो राष्ट्रवाद के नाम पर, सुनिए वाजपेयी जी,
नहीं तो आप इस साफगोई के साथ वृंदा जी बोलिए ना, कश्मीर को लेकर जो विचार जेएनयू तक पहुंचे वो विचार इस देश की जम्मू कश्मीर को सुलझाने की जटिलता है या उस नारे के पक्ष में है आप?
कश मेरी बात सुनिए, सुनिए, मैं हम बिल्कुल सुनिए, हम बिल्कुल, आप क्या पूछ, हम तो 370 के पक्ष में हैं जो संविधान के अंतर्गत है।
आप बोलिए हाँ आजादी के पक्ष में है।
सभी सीपीएम और कम्युनिस्टों की बात जानते हैं। हम 370 जो कश्मीर को संवैधानिक ढांचा के अंतर्गत ऑटोनॉमी देते हैं, हम उसके पक्ष में हैं। जो डायलॉग है हम उसके पक्ष में हैं। हम कभी भी नेवर, लेकिन हम इस सरकार जो भेदभाव के आधार पर कश्मीर में सरकार बचाने के लिए एक लाइन और दिल्ली में दूसरी लाइन, ये हम इस पक्ष में नहीं है। और मैं आखिर में ये कहना चाहती हूँ कि देखिए, सवाल है देशभक्ति की, और देशभक्ति इस बात में नहीं है कि आप पूरी दुनिया के सामने इस प्रकार की आप करेंगे कि आपकी देश की राजधानी में इस प्रकार की घटना घटते हैं।
हम हम हाँ जी,
नहीं नहीं, आप सुनिए, बेल तो होना ही है, आज नहीं तो कल।
मंगलवार को तय होना है। नहीं नहीं बेल नहीं, माने अदालत को अब वो कितना डॉक्टरेट है इस तय होना है।
नहीं सुनिए, ए, एक बात सुनिए, जो आप बार बार नकवी साहब ये बोल रहे हैं राष्ट्र विरोधी कुछ चंद, अभी चंद लोग पर आ गए।
नहीं, चंद शुरू से हैं।
एक मिनट शुरू, आप चंदन मित्रा जो आपकी स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने कहा, आपकी स्पोक्स पर्सन राज्यसभा के एमपी, उन्होंने कहा शट डाउन जेएनयू। ये क्या है? ये पूरे जेएनयू को बदनाम कर रहे हैं और यहाँ आके कुछ और भाषा बोल रहे हैं।
चलिए वो संसदीय राज्य मंत्री हमको लगता है उनको महत्व दिया जाए, उन्होंने माना है।
नहीं सुनिए, संसदीय नहीं, उन्होंने, वो स्पोक्स पर्सन है और उन्होंने कहा शट डाउन जेएनयू। इसलिए आप छोड़िए इस बात को, हम सब जानते हैं सिर्फ जेएनयू नहीं, हर हायर एजुकेशन की इंस्टीट्यूशन आज इनकी निशाने पर है।
अब हमें एक, हमें, हमें अब हम, हम सम, देखिए एक, एक हिस्सा बताइए, ये तो टेलीविजन चैनल का मंच है लेकिन पार्लियामेंट शुरू होने वाली है, वहां ये मुद्दा आ जाएगा क्या?
लेकिन मैं जो, नहीं नहीं वाजपेयी जी नहीं, एक, एक बात नहीं, आप सुनिए, आप सुनिए, सुनिए, ए, एक बात, एक बात सुनिए।
वहां चर्चा करेंगे आप लोग?
फर्स्ट पॉइंट, राष्ट्र के खिलाफ क्या नारे लगे, किसने ये नारे लगाए, इसका अभी तक कोई क्रेडिबल एविडेंस पेश नहीं हुआ। ये सब बातें हैं। जब तक सुनिए क्रेडिबल नहीं, इसलिए चंद लड़कों को टारगेट मत करो जब तक आपके पास पूरी प्रूफ नहीं है।
संसद में ये मुद्दे आ जाएँगे मैडम,
और उसकी भी मैं चैलेंज के साथ कहती हूं, उसमें जेएनयू के कोई लड़के थे या नहीं थे, आपके पास कोई एविडेंस आप आज और कल और परसों में भी आप, आपके पास नहीं है।
ये मुद्दे ये मुद्दे पार्लियामेंट में आ जाएंगे।
इसलिए डोंट डोंट मतलब आप अपने को भी ऐसे मत रखिए एक ऐसे पोजीशन में जैसे पुलिस कमिश्नर आज है जो अभी कह रहा है कि भाई हम तो बेल का विरोध नहीं करेंगे। अरे sedition का चार्ज है, इतना देशद्रोही है, आप बेल का भी कह रहे हैं क्योंकि आपके पास कोई
हम इस पॉइंट पे खत्म करें कि ये मुद्दे पार्लियामेंट में आने चाहिए, पार्लियामेंट में आएंगे अगर इतनी आपत्ति है और इस रूप में बहस
देखिए, हमें
सबूत है ही नहीं।
हो रही है।
जहाँ तक सवाल है हमारा, तो हमारी तो पूरी कोशिश यही है कि पार्लियामेंट सुचारू रूप से चले।
छोड़िए,
जहाँ तक सवाल है ये JNU का इशू है या जादवपुर यूनिवर्सिटी का इशू या कहीं का भी कोई भी इशू हो, अगर हर इशू को वृंदा जी की पार्टी और दूसरी पार्टियां लाना चाहती हैं तो हम तैयार हैं, हम उस पर डिस्कशन करिए, डिबेट करिए।
चलिए, हमें लगता है कि ये एक संयोग ऐसा है कि हाईकोर्ट के भीतर भी जमानत जो Kanhaiya Kumar है देशद्रोही है या नहीं, इसको लेकर मंगलवार के दिन ही फैसला आना है और उसी दिन संसद भी शुरू हो रही है।
देखिए जो।
राष्ट्रपति का अभिभाषण भी होगा, राष्ट्रपति सरकार की उपलब्धियां भी बताएंगे और जो चुनौती है उसे भी बताएंगे। और इन चुनौतियों के बीच जाहिर है हैदराबाद यूनिवर्सिटी, रोहित वेमुला की खुदकुशी और उसके बाद जेएनयू का सवाल, ये सवाल भी कहीं ना कहीं मौजूदा वक्त में सिस्टम के कटघरे में खड़े करते हुए खुद एक मुद्दा बनकर खड़ा है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का, बहुत बहुत शुक्रिया।